Hello friends, my name is Nitesh and you are watching my channel Nitesh Physics. तो दोस्तों, आज की वीडियो जो है वो डेडिकेटेड है BHU MSc Physics 2010 का जो पेपर है उसके टॉप 10 इनिशियल प्रॉब्लम मैंने लिया है, तो उसको मैंने सॉल्व करने की कोशिश की है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आएगी। BHU प्रॉब्लम सेट जो चल रहा है वो कंटिन्यू मैं अपने चैनल पर अपलोड कर रहा हूँ, तो जो मेरे चैनल पर नए हैं वो प्रीवियस वीडियो जाके देख सकते हैं। तो सो फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये मैंने पेपर फिजिक्स की साइट से उठाया हुआ है, तो डायरेक्ट वहीं से क्रॉप करके मैंने लगाया हुआ है। तो पहला क्वेश्चन कह रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, which of the following pairs does not represent quantities of identical dimension. तो यहाँ पे दो दो करके पेयर दिया हुआ है, उसमें हमें बताना है कि कौन से पेयर में जो डायमेंशन है वो सेम नहीं है। तो इसका सॉल्व करने का तरीका एक ही है कि आप डिफरेंट डिफरेंट जो क्वांटिटी दी हुई है सबके डायमेंशन लिखें और सबको मैच कराएं, यही एक इसका सलूशन है। तो उसमें हम क्या कर सकते हैं कि इसमें जो दिया हुआ है इसमें हम डिफरेंट डिफरेंट डायमेंशन लिखते हैं सारे क्वांटिटी के। तो अगर हम फाइंड आउट करें तो पहला जो ऑप्शन है एंगुलर मोमेंटम प्लेन कांस्टेंट, दोनों की जो यूनिट होती है जूल सेकंड सेम होती है, तो ये दोनों आइडेंटिकल डायमेंशन रखते हैं। जो सेकंड ऑप्शन है moment of inertia and moment of force, तो आप जानते हैं मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो होता है आई, वो होता है एम इंटू आर स्क्वायर, और मोमेंट ऑफ फोर्स जो होता है वो होता है आर क्रॉस एफ। ये दोनों के डायमेंशन फ्रेंड्स कभी भी सेम नहीं आएगी, इसलिए जो ऑप्शन बी है moment of inertia and moment of force, ये आइडेंटिकल डायमेंशन नहीं रखते हैं, तो option B will be the right option. आगे बढ़ते हैं। इस प्रॉब्लम में कह रहा है the radius of curvature of a path of a charge particle uniform magnetic field is directly proportional to. ये क्लास ट्वेल्थ का प्रॉब्लम आया हुआ है। जैसे उसमें आप लोगों को बताया गया था कि कोई आर रेडियस पे अगर कोई charge particle magnetic field B में सर्कुलर मोशन करता है तो उस पर दो फोर्स लगते हैं। एक होता है centripetal force M B square by R, जो इक्वल हो जाता है लॉरेंज फोर्स के क्यू बी बी। तो यहाँ से अगर आप फाइंड आउट करेंगे तो आर की जो वैल्यू निकल के आती है, अगर आप आर की वैल्यू देखेंगे तो आर की वैल्यू आती है R equal to M B by Q B. ठीक है, तो यहाँ पे थोड़ा ऑप्शन देखती है। पहला दिया charge of the particle, although radius जो है वो चार्ज ऑफ पार्टिकल पर डिपेंड कर रहा है, लेकिन इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, लेकिन यहाँ पे हमें दिया है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल देखना है। Momentum of the particle second option है, तो यस एम बी को आप लिख सकते हैं पी, क्योंकि एम बी क्या होता है, लीनियर मोमेंटम होता है, मास इंटू वेलोसिटी, तो R is directly proportional to यहाँ पे पी हमें दिख रहा है। ठीक है, तो ऑप्शन सेकंड जो है मोमेंटम ऑफ द पार्टिकल, यही आपका होगा राइट ऑप्शन। आगे बढ़ते हैं।
थर्ड प्रॉब्लम कह रहा है the equation del cross B mu naught epsilon naught J R T where B the magnetic field B and J R T is the current density. Current density क्या होती है friend, J equal to I by A होती है। तो ये कह रहा है कि doesn't hold because it violate equation of continuity, और second option doesn't hold because magnetic monopole doesn't exist. तो देखिए इसका जो ऑप्शन सेकंड है मैग्नेटिक पोल डजेंट एग्जिस्ट, यही इसका राइट ऑप्शन है। तो option B will be the right option. तो इस प्रॉब्लम का जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन बी। आगे बढ़ते हैं। एफ इसमें दिया a fifty gram bullet moving with velocity ten metre per second strike a block nine fifty gram at rest and it gets embedded in it, the loss in kinetic energy. देखिए ये कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम पे क्वेश्चन है, ये भी क्लास ट्वेल्व का क्वेश्चन है। इसमें आपको दिया है कि देखिए कैसे कैसे इसको लगाएंगे। एम वन जो दिया है आपका फिफ्टी ग्राम, इसको आप कन्वर्ट कर लीजिए zero point zero five, zero point zero five zero zero five K G, और एम टू जो दिया हुआ है वो है आपका नाइन, नाइन फिफ्टी ग्राम। तो ये आपका हो जाएगा, एम टू को अगर हम बात करें तो ये हो जाएगा आपका zero point nine five zero K G. और ये देख लीजिए एम वन जो होगा वो एक्चुअली होगा zero point zero, zero point zero five K G, zero five K G, और एम टू जो होगा वो zero point nine five zero K G. और देखिए इनिशियल वेलोसिटी जो दी हुई है यहाँ पे दी हुई है, आप देख सकते हैं we one वो है टेन मीटर पर सेकेंड। एक चीज़ याद रखे रहिए कि जैसे ही ये, ये जो बुलेट है ब्लॉक के अंदर जाएगी, इसकी जो फाइनल वेलोसिटी हो जाएगी वो हो जाएगी जीरो। आपको ये पता होना चाहिए। अगर हम कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम लगाएंगे तो यहाँ पे अगर हम we one इसको माने और we to उसको माने तो हम we to की वैल्यू ऑब्वियसली जीरो रखेंगे। तो हमें actually change in kinetic energy निकालना है, तो हम इनिशियल काइनेटिक एनर्जी पहले निकाल लेते हैं। काइनेटिक एनर्जी का फार्मूला आपको पता है क्या होता है। अगर हम काइनेटिक एनर्जी इनिशियल निकालें, काइनेटिक एनर्जी इनिशियल ये हो जाएगा आपका half M V square. Note down करिए यहाँ पे, यहाँ पे जो पहले काइनेटिक एनर्जी इनिशियल निकालेंगे हम, ठीक है, तो हम ब्लॉक की काइनेटिक एनर्जी जीरो लेंगे क्योंकि ब्लॉक क्या है यहाँ पे रेस्ट में है। तो हम बुलेट का अगर हम मास यहाँ पे रख दें जो हमने आपको एम वन बताया हुआ है, तो आप एम वन we one कर दें यहाँ पे और simply M one equal to zero point zero five रख दें और V one equal to ten रख दें, तो यहाँ पे आपको kinetic energy, initial kinetic energy आ जाएगी टू पॉइंट फाइव किग्रा मीटर पर सेकेंड या जूल। तो आपको इनिशियल काइनेटिक एनर्जी मिल गई, ठीक है। जैसा मैं बता रहा हूँ कि जैसे ये बुलेट ब्लॉक के अंदर जाएगा, ब्लॉक के अंदर जाएगा तो वो रेस्ट में हो जाएगा, तो फाइनल वेलोसिटी जो इसकी हो जाएगी we to वो हो जाएगी जीरो, ठीक है। तो लेकिन अगर हम फाइनल काइनेटिक एनर्जी निकालना चाहें तो फाइनल काइनेटिक एनर्जी जो हाफ एम होगा वहाँ पे, एम जो होगा वहाँ पे ब्लॉक और प्लस बुलेट दोनों का मास होगा, और जो वेलोसिटी होगी वो कुछ अलग होगी, ये वेलोसिटी नहीं होगी। तो हम उसको निकालने के लिए हम सिंपली कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम लगा देते हैं। तो कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम अगर आप लगाएंगे तो आप लगाएंगे कैसे, आप देखिए M one V one M two V two is equal to M one plus M two V three. Suppose कर लीजिए बुलेट एम्बेडेड होने के बाद जो वेलोसिटी है वो भी थ्री है। तो यहाँ पे एम वन एम टू मैं आपको पहले डिस्कस कर चुका हूँ। We to यहाँ पे हो जाएगा जीरो, क्योंकि वेलोसिटी हो जाएगी बुलेट की जीरो जब वो एम्बेडेड होगा तो, और we three मैंने सपोज किया हुआ है कि after bullet embedded velocity is V three. तो यहाँ से अगर आप we three निकालेंगे, सारा आप ऊपर से पुट कर दीजिए, तो we three जो आएगा आपका वो आ जाएगा। आप कल कैलकुलेट करके देख सकते हैं, ये बहुत ही टफ नहीं है, आप सिंपली इसको देखेंगे तो ईजी है ये। तो we three जो आ जाएगा वो आ जाएगा जीरो पॉइंट फाइव करके देखिए आप मीटर पर सेकेंड, तो zero point five metre per second. Now आप काइनेटिक एनर्जी फाइनली आप निकाल सकते हो, जो final kinetic energy, final kinetic energy हो जाएगी यहाँ पे, अगर आप निकालना चाहें तो काइनेटिक एनर्जी फाइनल वो हो जाएगी वन बाई टू। अब देखिए यहाँ पे जो एम होगा वो दोनों का सम होगा। एम क्या होगा, बुलेट का मास प्लस ब्लॉक का मास। तो आप यहाँ पे एम की जगह लिखेंगे जीरो पॉइंट जीरो फाइव तो जीरो पॉइंट नाइन फाइव, ठीक है। अभी जो है आपका ये जो आपने निकाला है जीरो पॉइंट फाइव उसका स्क्वायर कर दीजिए, तो फाइनल काइनेटिक एनर्जी जो निकल के आएगी आपकी वो आएगी, आप कैलकुलेट करके देखिएगा, काइनेटिक एनर्जी फाइनल वो आपकी आएगी जीरो पॉइंट वन टू फाइव, करके देख लीजिएगा। इनिशियल काइनेटिक एनर्जी आपको मिली हुई है, फाइनल काइनेटिक एनर्जी आपको ये मिली हुई है। तो अगर हम लॉस काइनेटिक एनर्जी का निकालें जो कि पूछा जा रहा है, तो लॉस काइनेटिक एनर्जी कितना होगा, लॉस, अगर आप लॉस की बात करें तो लॉस आपको हो जाएगा टू पॉइंट फाइव पहले आया होता है इनिशियल काइनेटिक एनर्जी, फाइनल आपकी आई है जीरो पॉइंट वन टू फाइव, इसको आप सब्ट्रैक्ट कर दीजिए तो ये आएगा two point three seven five, जो कि अप्रॉक्सीमेटली नाइन्टी फाइव परसेंट है। तो नाइन्टी फाइव परसेंट जो काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी वो लॉस हो जाएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऑप्शन बी जो है नाइन्टी फाइव परसेंट वो राइट ऑप्शन है, तो ऑप्शन यहाँ पे बी आप टिक कर लें। आगे बढ़ते हैं, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, ये भी क्लास ट्वेल्थ का है, the escape velocity on the surface of the earth is V naught, if capital M and R the mass and radius of the earth respectively, then the escape velocity on another planet of mass two M and radius R by two will be. देखिए एस्केप वेलोसिटी ऐसी वेलोसिटी होती है जिसको किसी देने पे कोई भी ऑर्बिट जो होता है वो अर्थ के सरफेस को छोड़ के बाहर चला जाता है। तो इसका जो फार्मूला होता है, अगर आपको याद होगा तो इसका जो फार्मूला निकल के आता है वो आता है V naught equal to under root two G M by R, V naught equal to under root two G M by R, ये होता है एस्केप वेलोसिटी का फार्मूला। तो यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि एम को आप टू एम कर दें और आर को आप आर बाई टू कर दें। तो जैसे ही आप इसमें पुट करेंगे एम को टू एम और आर को आर बाई टू, तो आपको निकल के आ जाएगी वेलोसिटी, escape velocity two V naught. तो जो ऑप्शन बी होगा आपका वो राइट ऑप्शन होगा, आप करके देख सकते हैं इसको। आगे बढ़ते हैं, ये देखिए छठा क्वेश्चन कह रहा है the earth radius is six point three seven ten power six metre and earth is one point five into ten power eight kilometre away from the sun, the fraction of the radiation emitted by sun as intercept by the earth is. ये क्वेश्चन देखिए थोड़ा ट्रिकी कहा हुआ है, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको एक एजम्पशन मानना होगा।
कि हमें पता है कि अर्थ आल्दो फ्लैट नहीं है, ठीक है, तो लेकिन हम जो एनर्जी यहाँ पे रेडिएट हो रहा है हम इसको अप्रॉक्सीमेटली मानेंगे एक फ्लैट डिस्क जिसका रेडियस अर्थ के रेडियस के इक्वल है। तो आपको जो एनर्जी रेडिएशन का फार्मूला यहाँ पे लगाना होगा, ये देखिए पहले हम इसको सपोज कर लेते हैं, जो अर्थ का रेडियस है यहाँ पे जो दिया हुआ है इसको आप मान लीजिए कैपिटल आर, और जो डिस्टेंस दी हुई है इसको आप मान लीजिए स्मॉल are. यहाँ पे देख लीजिए किलोमीटर में दिया हुआ है, इसको आप चेंज कर लीजिए तो ये हो जाएगा one point five into ten to power eleven. ये क्लियर है। तो आपको radiated emit, radiation emitted by sun निकालना, आप सिंपली एक फार्मूला लगा दीजिए, याद रखे रहिए, R square upon four R square. देखिए इसको फार्मूला आप ऐसे लिख सकते हैं, अगर हम लिखना चाहें फिर से लिख देते हैं, R square capital R square upon four R square. R क्या है यहाँ पे, आर क्या है अर्थ की रेडियस है, और स्मॉल are क्या है वो आपका डिस्टेंस है। आप सिंपली इसको पुट कर दीजिए और आप देखेंगे कि जो ऑप्शन आ रहा है सी वही आपका राइट ऑप्शन होगा। तो four point five one into ten power minus ten metre. आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए ये पेट क्वेश्चन है BHU का, हर साल पूछा जाता है। A monochromatic light is travelling from one medium to another medium, which of the following properly remains unaltered. देखिए जब कोई लाइट जो होती है एक मीडियम से दूसरे मीडियम में ट्रेवल करती है तो एक ही क्वांटिटी जो है वो चेंज नहीं होती, जो कि है फ्रिक्वेंसी। तो यहाँ पे जो ऑप्शन डी है वो फ्रिक्वेंसी दिया हुआ है, तो आप इसको टिक कर लें। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है the time required for the light to travel sixty centimetre in medium of refractive index one point five. देखिए 1.5 का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है जिसमें टाइम हमें कैलकुलेट करना है, डिस्टेंस दिया हुआ है 60 सेंटीमीटर। तो इस डिस्टेंस को आप सिंपली मीटर में चेंज कर ले, D equal to sixty into ten power minus two metre, right. ये आपका हो जाएगा एम के सिस्टम में। और क्या दिया हुआ है मुझे, म्यू की वैल्यू दी हुई है, म्यू की वैल्यू नोट डाउन कर लें 1.5। आप सिंपली फार्मूला लगाए, टाइम जो होता है आपका, time equal to distance by velocity, D by V, right. इस वी को लिख सकते हैं आप डी अपॉन, याद रखे रहिए, वी को लिख सकते हैं सी बाई म्यू। सी क्या है, वेलोसिटी ऑफ लाइट है। तो सिंपली आप पुट कर दे, डी की वैल्यू ऊपर दी हुई है sixteen ten power minus two, C की वैल्यू आप पुट कर दे three into ten power eight और म्यू की वैल्यू पुट कर दे वन पॉइंट फाइव। तो आप देखेंगे जो आंसर आ रहा है ऑप्शन बी मिलेगा आपको three into ten to power nine, ten to power minus nine second. आगे बढ़ते हैं, ये कह-, ये देखिए, if the total energy of the particle is thrice its rest mass energy then the velocity of the particle in terms of velocity of light. Total energy यहाँ पे जो है वो गिवन है three times of rest mass energy, that means E is equal to three M naught C square, right. E को आप लिख दीजिए M C square is equal to three M naught C square. इस एम को चेंज कर दीजिए, M equal to M naught upon under root one minus V square by C square equal to three M naught C square. इसके बाद इस इक्वेशन को सिंपली सॉल्व कर लीजिए, एम नॉट सी स्क्वायर से M naught C square cancel out हो जाता है। अगर आप देखेंगे यहाँ पे जो भी की वैल्यू आएगी वो आएगी two root two by three into C. आप इसको सॉल्व कर लीजिए, अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो आप हमें कमेंट सेक्शन में करके बताइएगा, मैं आपको डिटेल सोल्यूशन दे दूंगा। आगे बढ़ते हैं, ये लास्ट प्रॉब्लम है। The half life of a certain particle in rest frame is is thirty six micro second. ये टी नॉट की वैल्यू एक्चुअली दे दी हुई है थर्टी सिक्स माइक्रो सेकेंड। इसके बाद क्या कह रहा है कि हाफ लाइफ ऑब्जर्वर का पता करना है जो कि कांस्टेंट वेलोसिटी 0.8 सी से मूव कर रहा है। यहाँ पे आपको वेलोसिटी भी दे दी गई है। तो आप सिंपली फार्मूला लगा दें, T equal to T naught upon under root one minus V square by C square. T naught क्या आपका प्रॉपर लाइफ टाइम है जो कि sixty micro thirty six micro second दिया हुआ है। तो आप सिंपली इसको पुट कर दें और सॉल्व कर दें तो आपको मिलेगा सिक्सटी माइक्रो सेकेंड, जो कि ऑप्शन सी दिया हुआ है। तो आई होप फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आए। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो अगर जो आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और इस, इस वीडियो को किसी नीडी स्टूडेंट को आप शेयर भी कर सकते हैं जो कोचिंग क्लासेज अफोर्ड नहीं कर सकते। तो फिर मिलते हैं दोस्तों किसी और दिन किसी और वीडियो के साथ। तब तक के लिए घर पे रहें, सुरक्षित रहें। Thank you.